हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel smart study 101 पर और मैं हूँ दिव्या वर्मा। दोस्तों, हम लोग फ्रांको कैंताब्रियन क्षेत्र की गुफाओं के बारे में पढ़ रहे थे, जिसमें से हम लोगों ने अल्तामीरा कंप्लीट कर ली है। आज हम लोग जिस गुफा के बारे में पढ़ने वाले हैं उसका नाम है Lascaux. Lascaux गुफा दक्षिणी पश्चिमी फ्रांस की है, तो इसी गुफा के बारे में आगे हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। और दोस्तों, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आती है, आपके लिए हेल्पफुल रहती है, तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और अपने साथियों के साथ में इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। अगर आप इसी प्रकार की अन्य वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और दोस्तों, हम आपकी सहायता करने के लिए Telegram चैनल पर भी उपलब्ध हैं, तो आप चाहें तो हमें वहां भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक मैं इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगी। तो Lascaux गुफा के बाद हम लोग Niaux गुफा के बारे में पढ़ेंगे। तो आज हम लोग पढ़ते हैं Lascaux के बारे में। तो Lascaux गुफा की खोज हेनरी ब्रुइल ने की थी 1940 ईस्वी में। अब चलिए इसके बारे में थोड़ा हम लोग डिटेल में पढ़ना स्टार्ट करते हैं। फ्रांस की इस गुफा की खोज 1940 ईस्वी में हेनरी ब्रुइल ने की थी। फ्रांको कैंताब्रियन क्षेत्र में उपलब्ध गुहा चित्रों में यह सर्वश्रेष्ठ है। यहाँ के चित्र सुरक्षित हैं और इनमें बड़ी चमक भी है। तो फ्रांको कैंताब्रियन में जितनी भी गुफा हमें गुफाओं में हमें चित्र प्राप्त हुए हैं, उनमें से Lascaux के चित्रों में चमक है और यहाँ के चित्र सबसे ज़्यादा सुरक्षित भी हैं। चूना पत्थर की चट्टानों से निर्मित यह गुफा मांतिनाग ग्राम से एक मील दूर वेजर नदी की घाटी में स्थित है। Lascaux गुफा मांतिनाग ग्राम से एक मील की दूरी पर वेजर नदी की घाटी में स्थित है। गुफा में प्रवेश करते ही चित्रवीथी के दर्शन होते हैं, यानी जहाँ पर चित्र मिले हैं उसी को कहा गया है चित्रवीथी। चित्रवीथी की लंबाई निन्यानवे फीट है और चौड़ाई तेरह फीट है। दीवारों पर अनेक पशु अंकित हैं। दीवारें सभी स्थान पर पूरी तरह चित्रों से सुसज्जित हैं। तो यहाँ की दीवारें पूर्ण रूप से चित्रों से सुसज्जित पाई गई हैं। विशाल कक्ष के अंत में एक छोटी वीथिका खुलती है जो आगे चट्टानों में लीन हो जाती है। इसमें भी सुंदर भित्ति चित्र अंकित हैं। भित्ति चित्र का अर्थ है जो चित्र दीवार पर बनाए जाते हैं। दीवार पर बने हुए चित्रों को क्या कहते हैं? भित्ति चित्र। कक्ष के बाईं ओर की दीवार में से एक और मार्ग अन्य गुफा की ओर जाता है जो कुछ ऊंचाई पर स्थित है। यहाँ अनेक उत्कीर्ण चित्र भी मिले हैं। उत्कीर्ण चित्रों का अर्थ है जो चित्र खोदे गए हैं। दीवार पर किसी यंत्र की सहायता से चित्रों को खोद दिया गया है, जिससे कि चित्रों में उभार आ गया है।
इसके भीतर तेईस फीट गहरी सुरंग को पार करने के उपरांत एक वीथी में भी हिमयुगीन एक वर्णात्मक चित्र है, जिसमें घायल बाइसन को वेधता हुआ भाला दिखाया गया है। तो यहाँ पर एक वर्णात्मक चित्र मिला है और उस चित्र में क्या है, घायल बाइसन को वेधता हुआ भाला। इस चित्र के बारे में अभी आगे आप लोगों को डिटेल में बताया जाएगा कि इस चित्र में क्या-क्या दिखाया गया है। विशाल कक्ष का एक नाम जंगली वृषभों वाला कक्ष भी है। तो यहाँ पर जो विशाल कक्ष प्राप्त हुआ है, अभी आप लोगों को पीछे बताया गया था, तो उस कक्ष का दूसरा नाम क्या है, जंगली वृषभों वाला कक्ष। इसके चित्र बड़े मार्मिक हैं, जिनमें तीन पूर्ण तथा एक अपूर्ण आकृति अंकित है। लगभग 18 फुट लंबाई में ये चित्र हिमयुगीन कला का एक विशिष्ट पक्ष हैं। सीमाएं काले रंग से चित्रित हैं और प्रवाहमयी रेखाओं के माध्यम से प्रस्तुत की गई हैं। तो सीमाएं यानी कि आउटलाइन काले रंग से की गई है चित्रों की और प्रवाहमयी रेखाओं के माध्यम से प्रस्तुत किया गया है। प्रवाहमयी रेखाओं का मतलब है लयात्मक रेखाएं, तो लयात्मक रेखाओं से सीमाएं बनाई गई हैं। शरीर का भीतरी भाग काले रंग से या काले बिंदुओं से रंगा गया है। तो पशुओं का भीतरी भाग काले रंग से बनाया गया है या फिर काले बिंदुओं से रंगा गया है। सींगों का अंकन त्रुटिपूर्ण है, जो समस्त आर्गेनेशियन काल की विशेषता है। तो सींगों का अंकन त्रुटिपूर्ण है जो कि समस्त आर्गेशियन काल की विशेषता है, यानी कि पूरे आर्गनेशियन काल में इस प्रकार की सींगें देखने को मिली हैं। इन आकृतियों के नीचे इनसे पहले गहरे लाल रंग द्वारा चित्रित जंगली वृषभों की आकृतियां बनी हुई हैं। तो यहाँ पर जो हमें चित्र देखने को मिले हैं, उन चित्रों के नीचे गहरे लाल रंग से चित्र बने हुए थे, जिनके ऊपर दूसरे चित्र बना दिए गए हैं। इसी वर्ग में वह आकृति है जिसे एक सींग वाला अश्व या फिर यूनिकॉर्न कहा गया है। इसी कक्ष में यानी कि जो यहाँ पर विशाल कक्ष मिला है, वहीं पर एक सींग वाला अश्व जिसे इंग्लिश में यूनिकॉर्न कहा गया है, तो यह चित्र भी बना हुआ है। इस चित्र के बारे में भी आगे आपको डिटेल में बताया जाएगा। बाईं ओर की दीवार पर चित्रित आमने सामने देखते हुए दो वृषभों के मध्य अनेक छोटे-छोटे हिरण चित्रित हैं, जिनके सींग बहुत विशाल हैं। वह भी गहरे लाल रंग में चित्रित होने के कारण अपेक्षाकृत प्राचीन समझे जाते हैं। तो दो वृषभों के मध्य में छोटे-छोटे हिरणों का चित्रण किया गया है, जिनके सींग बहुत विशाल बनाए गए हैं और इनका रंग कैसा है, लाल, जो कि अपेक्षाकृत प्राचीन समझे जाते हैं। यानी कि जो वृषभों वाली आकृतियां हैं उनसे हिरणों वाली आकृतियां प्राचीन मानी गई हैं।
यूनिकॉर्न के निकट एक बड़ा अश्व भी चित्रित है। उसके शरीर में लाल बादामी रंग भरा है, किंतु सिर, पीठ तथा पैर काले हैं। एक अन्य अश्व भी इसी प्रकार का है। उसके नीचे छोटे छोटे कई अश्व कुदान भरते हुए चित्रित हैं। कुदान भरने का अर्थ है उछलते कूदते कई अश्व बनाए गए हैं। अश्व का मतलब घोड़ा होता है। मैं बार बार अश्व बोल रही हूँ तो शायद आप में से कुछ लोग ऐसे हों जिनको ना पता हो, तो अश्व का मतलब घोड़ा होता है। यहाँ एक बहुरंगी गाय का भी अंकन किया गया है। बहुरंगी गाय वाले चित्र के बारे में आगे आपको डिटेल में बताया जाएगा। जो चित्र इंपॉर्टेंट हैं उनके बारे में आपको डिटेल में चीज़ें बता दी जाएंगी। यहाँ बड़े सुंदर छोटे छोटे अश्व भी चित्रित हैं, जिनका मुख गहरे लाल रंग का एवं शरीर हल्के लाल रंग का है। यहाँ फीते के जाल के समान कुछ चिन्ह बने हैं। क्या ये जाल हैं अथवा चौपड़ जैसा कोई खेल है? तो यहाँ पर जाल जैसी आकृतियाँ बनाई गई हैं, जिन्हें देखकर चौपड़ जैसा खेल मालूम होता है। यहाँ तैरते हुए हिरणों वाला चित्र बहुत प्रसिद्ध है। इस चित्र के बारे में भी आपको आगे डिटेल में बताया जाएगा। मानो इन्हें किसी आधुनिक प्रभाववादी चित्रकार ने अंकित किया है। यहाँ पर जो तैरते हिरणों वाला चित्र मिला है, यह चित्र बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है और इस चित्र को देखने से ऐसा लगता है कि आधुनिक चित्रकार ने इसे चित्रित किया हो, आधुनिक प्रभाववादी चित्रकार ने इसे चित्रित किया हो। सामने वाली दीवार पर अनेक जंगली अश्व, दो सुंदर महिष चित्रित हैं। यह पशु परस्पर पीठ मिलाए हुए खड़े हैं, यानी कि एक दूसरे से पीठ लगाए हुए खड़े हैं। Lascaux गुफा के चित्र। अब जो चित्र इंपॉर्टेंट है उनके बारे में आपको थोड़ा डिटेल में बता दिया जाएगा। तो पहला चित्र है बहुरंगी गाय। यहाँ एक गाय भी चित्रित है जिसके सिर में पहले भरे हुए लाल रंग पर काला रंग भर दिया गया है, जिससे यह चित्र बहुरंगा प्रतीत होता है। तो यहाँ पर एक ऐसी गाय बनी हुई है जिसमें पहले लाल रंग भरा हुआ था, उसके बाद में उसी चित्र में दोबारा से काला रंग भर दिया गया है, जिससे यह चित्र बहुरंगा जैसा प्रतीत होता है। फिर अगला चित्र है तैरते हुए हिरण। तैरते हुए हिरणों वाला यह चित्र बहुत प्रसिद्ध है। इस चित्र में हिरणों का केवल सर एवं ग्रीवा ही चित्रित है। इस संपूर्ण चित्र की लंबाई 16 फुट 6 इंच की है। तो तैरते हुए हिरणों वाले चित्र में हिरणों का केवल सिर एवं ग्रीवा ही चित्रित की गई है, यानी कि गर्दन से ऊपर का भाग ही चित्रित किया गया है और इस पूरे चित्र की लंबाई 16 फुट 6 इंच है। फिर अगला चित्र है घायल बाइसन को वेधता हुआ भाला। इस चित्र में क्या दिखाया गया है? यहाँ घायल बाइसन को भेदता हुआ भाला दिखाया गया है, जिसमें सींगों से वार करने की मुद्रा में पशु यानी कि बाइसन को दिखाया गया है तथा उसके सामने एक मनुष्य भूमि पर गिरा हुआ अंकित है, जो किसी पक्षी का मुखौटा पहने है। अग्रभूमि में यानी कि आगे की भूमि में ठूंठ पर बैठा हुआ एक पक्षी अंकित है।
तथा बाईं ओर गैंडा दूर जाता हुआ चित्रित है। समस्त संयोजन काले रंग से चित्रित है और बाह्य रेखा हल्की धुंधली है। इस दृश्य के अनेक अर्थ निकाले गए हैं। कोई इसे दुखांत कथानक अंकन बताता है, कोई केवल आखेट दृश्य और कोई यातुक भावना से युक्त चित्र बताता है। तो इस चित्र को देखकर विद्वानों ने अलग-अलग इसके अपने अपने विचार निकाले हैं। कोई बताता है कि दुखांत कथानक है, कोई बताता है कि आखेट चित्र है और कोई कहता है कि यातुक भावना से युक्त चित्र है। फिर अगला चित्र है एक सींग वाला अश्व, जिसे यूनिकॉर्न कहते हैं। अब इस चित्र में क्या है, चलिए देखते हैं। जंगली वृषभों वाले कक्ष में यह आकृति है जिसे एक सींग वाला अश्व कहा गया है। विशाल कक्ष के बाईं ओर की दीवार पर बनी यह प्रथम आकृति है। इसकी सीमा रेखा बड़ी सपाटेदार है। शरीर एवं पैर शक्तिशाली हैं। पशु की युवा अवस्था प्रतीत होती है। इसका रूप गैंडे अथवा वृषभ से बहुत साम्य रखता है। यह जो चित्र बना है यूनिकॉर्न वाला, यह चित्र गैंडे अथवा वृषभ से समानता रखता है, किंतु छोटा सा सिर जिसमें से बहुत लंबे सींग निकले हुए हैं, बड़े विचित्र हैं और इस पशु को यथार्थ जगत से निकलकर पौराणिक जैसा बनाया गया है। तो ये जो यूनिकॉर्न वाला चित्र है, इस प्रकार के पशु वास्तव में तो पृथ्वी पर मौजूद नहीं हैं, लेकिन पौराणिक कथाओं में इस प्रकार के पशुओं का उल्लेख मिलता है। तो उसी प्रकार का यह चित्र है। यह या तो कोई पौराणिक पशु है या पशु वेश में मनुष्य। इस प्रकार का यह चित्र है। किसे देखने से ऐसा लगता है कि कोई पौराणिक पशु है या फिर पशु वेश में मनुष्य है। इस प्रकार के यद्यपि कई विचित्र पशु फ्रांको कैंताब्रियन क्षेत्र में चित्रित हैं, तथापि यह सबसे अधिक विचित्र है। यह त्राइफ्रेयर्स गुफा में अंकित ओझा की आकृति से भी पर्याप्त भिन्न है। तो फ्रांको कैंताब्रियन क्षेत्र में इस प्रकार के कई पशु चित्रित हुए हैं, लेकिन यूनिकॉर्न वाली आकृति सबसे अधिक विचित्र है। एक गुफा है त्राइफेयर्स, इसमें भी इसी प्रकार की एक आकृति अंकित है जिसे ओझा की आकृति कही जाती है। तो इससे भी यूनिकॉर्न वाली आकृति अलग है, यानी यूनिकॉर्न वाली आकृति सबसे अलग है, कुछ अलग ही ढंग की चित्रित की गई होगी। फिर अगला चित्र आता है जाल या फिर चौपड़ का खेल। यहाँ फीते के जाल के समान कुछ चिन्ह अंकित हैं। ये जाल देखने में चौपड़ के खेल जैसे प्रतीत होते हैं। फिर आगे हम लोग पढ़ेंगे चित्रण तकनीकी। चलिए देखते हैं इसके बारे में कि यहाँ पर कैसे चित्र बनाए गए हैं, क्या टेक्निक यूज़ की गई है। Lascaux में अंगुली एवं तूलिका द्वारा चित्रण करने के अतिरिक्त बारीक चूर्ण का बुक्का उड़ाकर गीली दीवार पर रंग लगाने की विधि भी मिलती है।
पशुओं की सीमाएं रेखाओं द्वारा ना बनाकर इसी विधि से बनाई गई हैं। तो पशुओं की सीमाएं यानी कि आउटलाइन रेखा द्वारा ना बनाकर इसी विधि से बनाई गई हैं, यानी कौन सी विधि? बारीक चूर्ण का बुक्का उड़ाकर गीली दीवार पर लगाना, इसी प्रकार इसी विधि से सीमा रेखा बनाई गई हैं। हाथ की छाप लेकर दीवार पर छाया प्रति बनाने में भी इस विधि का प्रयोग किया गया है। Lascaux की गुफाएं इस शैली की चरम विकसित स्थिति को प्रस्तुत करती हैं। उत्तम कारीगरी और यदा कदा विशाल आकार इसके गुण हैं। तकनीक की विविधता से अनुमान होता है कि यह प्रभावशाली कलाकार अपनी सृजन क्षमता से अपनी सृजन क्षमता की प्रेरणा से निरंतर प्रयोग करते रहे हैं। Lascaux की कला महान है और अपने आप में पूर्ण है। Lascaux में 2000 से अधिक चित्र उत्कीर्ण यानी खोद कर बनाए गए हैं। तो यहाँ पर नई नई टेक्निक का यूज़ हुआ है और यहाँ के चित्रों में रंगों के बारीक चूर्ण को उड़ाकर गीली दीवार पर चित्रण करने की भी टेक्निक मिली है। तो इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होती है। बाकी अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और हमारे साथ जुड़ने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों ऐसे ही किसी नई वीडियो के साथ, तब तक आप जुड़े रहिए हमारे साथ। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।